तीन बार में घुटने, कमर, जोड़ों का दर्द ऐसे बाहर करेगा जैसे कभी था ही नहीं। नमस्कार दोस्तों 100% Homemade Gharelu Nuskhe यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से हमारी आयुर्वेद की किताब अष्टांग हृदयम के माध्यम से घुटनों का दर्द, जोड़ों का दर्द, जिसको अंग्रेजी में दोस्तों अर्थराइटिस कहते हैं, हिंदी में गठिया कहते हैं, या फिर आपके घुटनों से, टहनियों से कट-कट की आवाज़ आती है, क्रैकलिंग साउंड्स आपके जॉइंट से आती है, तो वीडियो को ध्यानपूर्वक अंत तक अवश्य देखें। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, है ना। हमें कुछ भी लाइक करने के पैसे नहीं मिलते हैं, बस हमारा मोटिवेशन अप होता है, हमारा इंस्पिरेशन बढ़ता है अगर आप हमारी वीडियोस को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं। साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटे के बटन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जब भी मैं अपने चैनल पे एक नई वीडियो अपलोड करूं डेली बेसिस पे, उसकी नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल में तुरंत एक सेकंड के भीतर मिल जाए। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए यहाँ पे मैं ड्रिंक बनाऊंगा आज इस वीडियो में, जिसको उबाल करके आपको तैयार करना है और इसमें चार से पांच चीज़ों की हमें आवश्यकता पड़ेगी, तो ध्यानपूर्वक देखिए। सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिए सौंफ, लेकिन कौन से सौंफ, या अंग्रेजी में इसको फेनल सीड्स कहते हैं। मार्केट में दो तरह के सौंफ मिलते हैं। एक दोस्तों आपको जो डार्क ग्रीन कलर के, पैरेट कलर के सौंफ मिलते हैं, वो आपको नहीं लेकर के आना है, क्योंकि उनके ऊपर आर्टिफिशियल कलरिंग की जाती है, जो कि बहुत नुकसान और ख़तरनाक आपके शरीर को पहुंचा सकती है, ख़तरनाक होती है। तो आपको देसी सौंफ जो होते हैं ना, जो हल्के गोल्डन कलर के और ग्रीन कलर के होते हैं, वो लेकर के आने हैं। मार्केट से बहुत आसानी से मिल जाते हैं, हर किसी किराने की दुकान पे, बस उनके ऊपर कलर नहीं लगा होना चाहिए, ये चीज़ का आपको, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। दोस्तों, सौंफ के बीच में vitamin A, E, B twelve, K, fibre, calcium, protein, amino acids, omega three six nine पाए जाते हैं, जो कि आपकी हड्डियों के लिए, आपके जोड़ों के लिए, कॉन्स्टिपेशन, पेट की समस्या है, मुंह से बदबू बहुत ज़्यादा आती है, जोड़ों घुटनों में दर्द है, उसकी ग्रीस खत्म हो गई है, तो इस तरह की सभी समस्याओं में वात, पित्त और कफ को बैलेंस करने के लिए सौंफ का इस्तेमाल प्राचीन काल से किया जाता है। बस सेवन करने का सही तरीका पता होना चाहिए आपको, वो मैं इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। दोस्तों, दूसरे नंबर पे यहाँ पे मैंने लिए क्यूमिन सीड्स, इसको हिंदी में हम कहते हैं जीरा। क्यूमिन सीड्स दोस्तों पुराने प्राचीन काल से मेटाबॉलिज्म को तेज़ करने के लिए, चर्बी को घटाने के लिए, तड़के में इस्तेमाल करने के लिए जीरे का हम प्राचीन काल से करते आ रहे हैं। लेकिन इसके औषधीय गुण जान करके आप दंग रह जाएंगे। बीस फायदे मैं आपको बता रहा हूँ जीरे के, ध्यानपूर्वक सुनिए। सबसे पहला तो चेहरे पे चमक लाने के लिए, शरीर को ठंडक प्रदान करने के लिए गर्मियों के मौसम में अगर आप नींबू के साथ में भुने हुए जीरे का सेवन करते हैं तो बहुत ज़बरदस्त होता है ये वज़न को घटाने के लिए, शरीर में ठंडक प्रदान करने के लिए। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपको हड्डियों में दर्द, जोड़ों में दर्द, घुटनों में दर्द, कमर पीठ में दर्द, कुछ भी काम करने का मन नहीं है, बहुत ज़्यादा बैक पेन रहता है या फिर गठिया की समस्या रहती है, तो इस तरह की सभी समस्याओं में दोस्तों क्यूमिन सीड्स बहुत ही ज़बरदस्त होते हैं। जीरा बहुत ही बेहतरीन होता है, बस सेवन करने का, प्रयोग करने का तरीका आपको सही पता होना चाहिए।
दोस्तों, आप एक बात को जान करके हैरान हो जाएँगे कि जिनके शरीर में खून की कमी होती है और कैल्शियम की कमी होती है हड्डियों में, दोस्तों उनके लिए तो जीरा इतना फ़ायदेमंद होता है कि जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। अगर आप एक ग्राम जीरा भुना हुआ और एक ग्राम अश्वगंधा ये हल्के गुनगुने तांबे के बर्तन के पानी में मिला करके हफ्ते में तीन से चार बार लेते हैं तो ये दोस्तों आपकी कैल्शियम और खून की कमी को दूर करने में मदद करता है, हड्डियों को मजबूत स्ट्रांग बनाता है और ज़बरदस्त तरीके से आपकी ताकत को बढ़ाने में पुरुषों में, महिलाओं में मदद करता है। आजकल के नौजवान युवा ने अपना हिला हिला के सत्यानाश कर दिया, ताकत की कमी हो गई है, रात को गंदी गंदी चीज़ें मोबाइल में देखते हैं, इसके कारण शरीर में बहुत ज़्यादा कमज़ोरी आ चुकी है, सिस्टम बहुत ही कमज़ोर हो चुका है। तो इसको दोबारा से स्ट्रांग बनाने के लिए जीरा बहुत फ़ायदेमंद होता है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं इंडक्शन के ऊपर मैंने कढ़ाई ली है, इसके बीच में मैं पानी डालूंगा लगभग डेढ़ सौ से दो सौ मिलीलीटर के आसपास में। और आपको क्या करना है, अब जिस तरह से मैं बताऊंगा ना उसी तरह से दोस्तों सौंफ का और जीरे को आपको उतनी उतनी क्वांटिटी में डाल करके धीमी आंच पे उबालना है। दोस्तों लगभग लगभग मान के चलिए अगर आप ड्रिंक एक दिन की एक व्यक्ति के लिए सिर्फ तैयार कर रहे हैं तो आपको एक बड़ा चम्मच सौंफ और एक बड़ा चम्मच जीरा लेकर के इसको पानी में मिक्स करके आपको धीमी आंच पे उबालना है। लेकिन यहाँ पे मैं ज़्यादा मात्रा में क्वांटिटी में सौंफ और जीरा ले रहा हूँ क्योंकि ये मैं दो से तीन व्यक्तियों के लिए बना रहा हूँ। लेकिन अगर आप अकेले इसका इस्तेमाल प्रयोग कर रहे हैं तो दोस्तों आपको क्या करना है, लगभग लगभग एक चम्मच की मात्रा में ही सौंफ और जीरा डाल करके आपको उबालना है। ये जो ड्रिंक मैं बना रहा हूँ ना, ये ड्रिंक दोस्तों जोड़ों के लिए, हड्डियों के दर्द के लिए, हड्डियों से कटकट की आवाज़ आने के लिए, अठिया, गठिया, अर्थराइटिस, इसके अलावा कमर पीठ का दर्द आपको रहता है, हड्डियों की कमज़ोरी रहती है, खून की कमी रहती है, कैल्शियम की कमी रहती है, वज़न को घटाना चाहते हैं, मेटाबॉलिज्म बहुत स्लो हो चुका है, कॉन्स्टिपेशन, कब्ज़ की समस्या रहती है, खाया पिया शरीर में नहीं लगता है, डकार खट्टे आते हैं और गंदे आते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपका हाजमा अगर दुरुस्त नहीं रहता है, सही नहीं रहता, ये सभी प्रकार की प्रॉब्लम्स में दोस्तों ये ड्रिंक बहुत फ़ायदेमंद होती है। अगर आप इसी ड्रिंक को ठंडा करके इसके बीच में नींबू और शहद मिला करके लेते हैं गर्मियों के मौसम में, तो ये ठंडक प्रदान करने में शरीर में मदद करता है और एनर्जी देने में भी मदद करता है और खून को साफ़ करने में भी ये ड्रिंक बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही बेहतरीन होती है। इसके अलावा दोस्तों ये जो ड्रिंक आप देख रहे हैं इसको आपको जैसे मैंने मान के चलिए कि डेढ़ सौ मिलीलीटर की मात्रा में पानी लिया है, तो आपका जब ये पानी सौ मिलीलीटर की मात्रा में बचेगा ना, तब आपको गैस को बंद करना है, उससे पहले आपको गैस को बंद नहीं करना और इसी तरह से उबालते रहना जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं। दोस्तों धीरे-धीरे करके इसको उबालते रहिए और ध्यान रखिए कि जिनको भी हड्डियों में, जोड़ों में, घुटनों में, कमर पीठ में दर्द रहने की समस्या है, उनको मैं एक चीज़ बता रहा हूँ आपको डेली बेसिस पे 10 से 15 मिनट करनी है। आप ना मेरी वीडियो को देखने के बाद यूट्यूब पे सर्च करना, ईशा फाउंडेशन सदगुरु जग्गी वासुदेव, उनके टीचर को आप हठ योग टीचर को अपने घर पे बुला करके प्रैक्टिस को सीखेंगे, जिसका नाम है सूर्य क्रिया या फिर अंग मर्दना। ये दोनों में से कोई भी एक प्रैक्टिस सीख करके जो व्यक्ति सुबह या शाम को दिन में एक बार प्रैक्टिस करता है, उसको हड्डियों का दर्द, जोड़ों का दर्द, शारीरिक पुरुषों में जो कमजोरी आ चुकी है आजकल हिला हिला के, वो किसी भी तरह की समस्या नहीं होगी। तो मेरी वीडियो को देखने के बाद में आपको इसका ज़रूर सर्च करना है यूट्यूब पर, सदगुरु जग्गी वासुदेव ईशा फाउंडेशन। दोस्तों, इसके अलावा हमारा शरीर पांच तत्वों से मिलके बना है, मिट्टी, पानी, हवा, आकाश और अग्नि। उसमें जो बाहरी हमारी फिजिकल बॉडी है वो मिट्टी से मिलके बनी है। तो अगर आप मड बाथ लेते हैं, अपने आसपास कहीं भी, कहीं की भी मिट्टी दस किलोमीटर के दायरे की आपको लेकर के घर में आनी है, थोड़ी सी मान के चलिए कि कम से कम एक से दो किलो, थोड़ी कोई भी ला सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, है ना। कहीं से भी खेत से निकाल करके या रोड के किनारे से कहीं से भी निकाल करके लाएं, उसमें पानी मिला करके उसके मिट्टी के लेप को अपने शरीर पे लगाएं और उसका मड बाथ लें। शरीर पे लगाने के बाद बीस मिनट के लिए धूप में उसको सूखने के लिए छोड़ दें और उससे स्नान करने से भी हड्डियों का, जोड़ों का, घुटनों का, कमर पीठ का दर्द, डायबिटीज़, इसके अलावा ब्लड प्रेशर की समस्या, हार्ट की प्रॉब्लम्स, पेट के आंतों में या फिर किडनीज़ में या फिर लीवर में किसी भी तरह की इन्फेक्शन समस्या, उसका सही से काम ना करना, इंटरनल ऑर्गन्स का, ये सभी प्रकार की समस्याएं मड बाथ लेने से ठीक होती हैं। मिट्टी के संपर्क में जितने आपका शरीर रहेगा उतनी आपकी बॉडी स्ट्रांग बनेगी। और साथ में ये जो ड्रिंक आप अपनी स्क्रीन में देख रहे हैं ना, इसके बीच में शहद मिला करके और हल्का नींबू मिला करके भी ले सकते हैं अगर आपका मन करे। नहीं भी चाहें तो ऐसे भी पी सकते हैं। दोस्तों, हफ्ते में तीन बार से अधिक आपको गर्मियों में नहीं पीना है। वैसे तो ये ठंडा होता है, सौंफ भी और जीरा भी, लेकिन तीन बार से अधिक नहीं पीना है और सर्दियों में भी तीन बार से अधिक नहीं पीना है। जितना मैं बता रहा हूँ उतना ही आपको सेवन करना है, लगभग साठ से सत्तर मिलीलीटर की मात्रा में ये ड्रिंक का, और सुबह खाली पेट करना है। भोजन करने से पहले हड्डियों का, जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, अर्थराइटिस, हड्डियों से कट कट की आवाज़ आना, क्रैकलिंग साउंड्स ऑफ जॉइंट्स पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। धन्यवाद।